हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो और चैनल वी वर्सेटाइल आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक और हॉनेस्ट रिव्यू वह है रियल्मी 5i के मोबाईल का इसके अन्बॉक्सिंग तो मैं नहीं कर रहा हूं आज मैं इसका एक मंत का यूज का रिव्यू बता रहा हूं कि उ आज हमारे पास है रियल्मी का 5i जो कि मैंने इस कलर में पर्चिस किया ग्रीक और कॉछ अपर रहा है जो कि एक्वा ब्लू कलर में मैं पर्चिस किया था फ्लिप काट से तो आज मैं आपको इसका डिटेल्ट रिव्यू बताने जा रहा हूं कि इसका कैसा इस्पिनियंस रह तो चलिए इसका डिस्प्ले साइज के बारे में हम बात करते हैं इसका डिस्प्ले साइज है इसका डिस्प्ले साइज है इसका डिस्प्ले है इसका डिस्प्ले है इसका डिस्प्ले में कितना अंतर है तो यह देखने में काफी ही लंबा है और देख सकते हैं इसका IPS है और इसमें प्रोटेक्शन लगा हुआ है और इसमें आपका जो ड्यू ड्रॉप एक कैमरा कट दिया हुआ है जो कि अभी लेटिस में चल रहा है तो आपको फुल ताइज आपको स्क्रीन का इसमें आपको व्यू दिख जाएगा आपका पूरा इस में देख पाएंगा और इसका जो कैमरा है जो में जो पॉइंट था इसके कैमरे में पोर कैमरा सेट अप दिये हुआ है इसका में कैमरा है 12 मेगा पिक्सल का और इसमें 2 मेगा पिक्सल का डैप्स कैमरा है 2 मेगा पिक्सल का मैक्रो शॉर्ट है और इसमें वाइड एंगल कै अच्छे सी पोटो ले सकते हो और जिसमें आप जादा लोगों को गवर कर पाऊ और बेसिकली अगर आप देखा जाए तो इसका जो कैमरा है वो 12 मेगा पिक्सल है बट अगर आप इसके कैमरा शोट्स जो में हमें डाल दूंगा उसको आप अगर देखेंगे तो आपको अंतर एक वक्ती तो इसमें ड्यायल से मैं इसमें घ्रला दोनों शीन रेल लंगती है और इसकी हास बात ये कि इसमें डाल इतिकेड़ से इसमें आप आपका जो memory card है वो भी आप इंक्रीज कर सकते इसका size इसमें वैसे इसका specification जो मैंने purchase किया है वो 464 वाल है 4GB की रहा में और 64GB इसका internal storage है तो अगर आप इसको अपड़ेट करना चाहते हैं इसमें memory card लगाना चाहते हैं तो इसको आप और अपड़ेट कर सकते हैं 256GB तर तो dedicated slot क यह फाइदा हो जाता है और इसमें जो support है वो 4G का support है dual SIM 4G है one time पर one SIM में 4G चलता है और एक में 3G चलता है तो यह भी अच्छी चीज है और दूसरी बात यह है कि इसका जो इसमें आपको मैंनते है 3.5 mm का audio jack जो कि आचकल कही मोबाइल्स में नहीं आता है इसमें audio jack है जो क का audio jack भी है और इसमें पावर बटन है जो कि आपके राइट साइड में और वोल्यम अपन डाउन रोकर इधर लेख साइड में दिये वह है और इसका एक fingerprint scanner है जो कि आपको back side में दिया हुआ है यह दे भी है इसका back side में ज्यादा अच्छा लगता है मुझे क्योंकि इन डिस आपको fingerprint easy होता है यूज करने में और इसकी बात की जाए battery backup की तो इसमें 5000 mh की battery है और इसका चार्जिंग सपोर्ट है वो 10W का है और जब इस तक हम यूज कर रहे है तो इसमें battery backup इसका देड़ से दू दिन का really normal moderate level पर हो जाता है जब चलता नहीं हो प्लस इसमें power setting mode भी है तो यह अच्छा खासा चल जाता है और 6.52 इंच के display के साथ में इसका battery backup बहुत ही जादा अच्छा है और अब बात करते इसका processor की इसमें जो processor है इसका processor android 9.0 इसका operating system है जो की अभी upgradeable है android 10 के लिए realme UI उसका जो chipset लगा हुए snapdragon 665 का है 11 nanometer और यह भी बहुत अच्छा है ज यह phone अभी January में launch हुआ था इसके और भी variant है पर इसका जो यह variant है इसका यह खात बात एक panel की इसका जो पीछे जो back side है यह इसका clear finish नहीं यह mad finish में है तो जब भी आप phone को हाथ में लेते हो तो इसका gripping अच्छी होती है और प्लत दूसरी चीज ही होती ही कि जब भी आप phone को क मुझे लगाओ है प्लस इसका जो camera side जो चारो camera का setup एक side में है वह भी मुझे खाफी पसंद आता है क्योंकि अगर आप बिना glass guard के back guard की यूज कर रहे है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है और यह बहुत अच्छे से होता है बहुत ही handy अगर आप में लेके देखो इसका weight पी ज्यादा नहीं है 195 ग्राम का weight है जो की एक moderate weight है आपका अच्छे long time भी अगर आप यूज करते हो अगर आप अफजी player हो और आप ज्यादा time तक भी यूज करना है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है और इसमें inbuilt fingerprint sensor है, accelerometer है, gyarometer है, proximity, compass meter है और इसमें दो color आते है एक एक ब्लू आता है तो पुझे एक ब्लू पल्ग जादा अच्छा लगा और जो की देखने में भी अच्छा लग रहा है और जब आया है तो और जादे ही अच्छा लगा रहा है बाकी इसकी build quality नहीं की बात करें बहुत एची build quality है आप में लेने में लगता है कि हाँ दिक्कत होती है इस आच्छे फून चलाने में तो यह थोड़ा सा रहेगा कि आपको थोड़ा सा लॉंग पड़ेगा मोगई बाकी वैसे बहुत ही अच्छा है यह कुछ पिक्स मैंने लिये है यह बैक कैमरा से पोट्रीट मोड में लिया है फोटो यह वाइड अंगल में मै मैक्रो शोट लिये है उसे बहुत ही फोन बहुत अच्छा लगार बजेट के साब से बहुत ही बढ़िया फोन है अगर आपको दस्ते बारा की रेंज में कोई मोबाइल से यह तो यह अच्छा है तो आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करे वेप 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 और बढ बढ वेप खाआईं रहूए habits और बढ वेप पानी है